बारतिय पत्रिकार्ता का एक ऐसा चहरा जिनके कामेंट को सुनने के लिए सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ललाईत रहते हैं उनका नाम है श्रीराजदीब सर्देसाई श्री सर्देसाई की बातों से आप सहमत हों या सहमत लेकिन उन्हें नजर अंदास करना किसी के लिए भी संभव नहीं मुद्दा चाहे चुनाव का हो या राजनीती का अंतराश्टिय कूट नीती का हो या फिक क्रिकेट वर्ड कप का हर ज्वलंत मुद्दे पर बेबाकी से रखी गई इनकी राय की अपनी एक विशेश पहचान है भारत के खोनहार क्रिकेटर के रूप में शुमार रहे दिलीब सर्दिसाई के इस पुत्र ने पत्रिकारता के मैदान पर एक शांदार ओल राउंडर की भूम का निभाई है टाइमस ओफ इंडिया से पत्रिकारता शुरू करने वाले श्रीराज दीब सर्दिसाई एंडी टीवी में मैनेजिंग एडिटर भी रहे इसके बाद उन्होंने नेटवर्क 18 के निउस चैनलों में एडिटर इंचीफ की भूम का निभाई इस समय वो इंडिया टुडे ग्रूप के कंसल्टिंग एडिटर है लेकिन संस्थानों से जोड़कर श्रीराज दीब की पत्रिकारता का अंदाजा लगाना मुश्किल है सच ये है कि राजदीब खुद ही चलते फिरते पत्रिकारता की संस्थान है स्टूडियो के भीतर जितना समय उनका गुजरता है उससे ज्यादा वो फिल्ड में गुजारना पसंद करते हैं पत्रिकारता के अलावा उन्होंने लेखन के शित्र में जो हाथ हाजमाया वो नए पत्रिकारों के लिए एक नजीर की तरह है उनकी पहली पुस्तक 2014 दे एलेक्शन देट चेंजड इंडिया ने पाठकों पर गहरी छाप छोड़ी आज ये पुस्तक साथ भाशाओं में उपलब्ध है श्री सर्दिसाई की एक अन्य महतपूर्ण पुस्तक है डेमोक्रेसीज 11 दे ग्रेट इंडियन क्रिकेट स्टोरी जिसे क्रिकेट का मक्का कही जाने वाले इंगलेंड के लॉड्स में क्रिकेट बुक ओफ दैयर्थ से सम्मानित किया गया श्री राजदीब सर्दिसाई को पत्रिकारता के लिए अनेको अवार्ड मिल चुके हैं इनने रामनाद गोयनका से लेकर पदमश्री तक शामिल है